तो फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल Super Plumbing के ऊपर। तो और एक एक इंटरेस्टिंग वीडियो हम आपके सामने लेके आए हुए हैं। बहुत सारे लोगों ने कहा था कि उनके घर में chokup होता है तो beking soda जो होता है उसके थ्रू हम कैसे chokup को हम निकाल सकते हैं। तो आज जानते हैं हम इसी वीडियो को ठीक से देखते हैं और ये इजीली आप blockage कैसे इसको रिमूव कर सकते हैं, हम लाइव डेमो देखेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं ये नैनी टैप अनयूज्ड है, जिसकी वजह से यहाँ पे डस्ट बैठ बैठ के chokup हो गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं बस एक हैंड शॉवर के थ्रू पानी यूज़ करने के बाद यहाँ पे chokup का प्रॉब्लम आ रहा है। तो यहाँ रहा, ये रहा हमारा प्रोडक्ट chokup pump. ये इजीली आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा या आपको हार्डवेयर की कोई भी शॉप में ये इजीली अवेलेबल हो जाएगा। <clears throat> तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम और एक यहाँ पे आता है chokup pump यूज़ करते वक्त। ये देख सकते हैं नैनी ट्रैप का साइज़ जो होता है कभी-कभी बड़ा हो जाता है तो chokup pump easily वहाँ पे वर्क नहीं करता। तो ऐसे वक्त हम क्या करेंगे, ये नैनी ट्रैप की जाली को हमें वहाँ पे इस्तेमाल करना है एज अ जो सपोर्ट के लिए हम इस्तेमाल करेंगे। तो नैनी ट्रैप की जाली को हमें इस तरीके से कवर करना है। तो इस तरीके से पंपिंग करने के बाद ऑटोमेटिक जो है वो एयर जो है वो नैनी ट्रैप में चला जाएगा पंपिंग के थ्रू। चलिए फिर से हम क्या करते हैं, ये नैनी जो ऊपर का जो बेसिन है वॉश बेसिन, उसका आउटलेट है जहाँ पे हम ये वेस्ट पाइप लगाते हैं। तो चलिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले पानी इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं सिर्फ हैंड शावर और छोटे से कॉक के थ्रू है ये एक मिनट के अंदर ही थर्टी सेकंड मान लीजिए ये chokup होना चालू हो जाता है। थोड़ी देर रुकने के बाद ऑटोमेटिक वापस पानी जो है वो चला जाता है, बट वहाँ पे chokup होने से ये पानी रुक जाता है। चलिए अब हम इस्तेमाल करते हैं beking soda, जिसे casting soda भी कहा जाता है, हम खाने में इस्तेमाल करते हैं। ये सोडा हमें क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे एक नैनी ट्रैप में थोड़ा यूज़ करेंगे और जो है वेस्ट पाइप के वहाँ पे आउटलेट में इस्तेमाल करेंगे। जैसे ये हम इस्तेमाल करते हैं तो आप यहाँ पे नीचे साइड देख सकते हैं ये रिएक्शन होना चालू हो गया है। तो अब यहाँ पे हमें करना क्या है, नैनी ट्रैप की जाली लगाएंगे और पंपिंग करेंगे। कम से कम आठ से दस बार बार हमें पंपिंग करना है। तो देख सकते हैं कितना शॉकिंग रिजल्ट हमें मिलता है। ये वीडियो स्पेशली मैंने स्लो किया है। आप देख सकते हैं तीन से चार pump के अंदर ही यहाँ का बाहर का पानी जो है वो डायरेक्ट ड्रेन में निकलना चालू हो गया है। बस हमें सेफ्टी का इस्तेमाल करें, ये साफ़ रहने की वजह से ये अनयूज रहने से मैंने हैंड ग्लोव्स इस्तेमाल नहीं किया है। आपको हैंड ग्लोव्स जो है वो इस्तेमाल करना होगा। तो चलिए हम क्या करेंगे, आठ से दस बार जो है इसको बगैर नैनी ट्रैप के जाली हिलाए हमें अच्छे से पैक करना है नैनी ट्रैप की जाली। और आठ से दस बार दोस्तों मैं दिखाने के लिए दो तीन बार स्टॉप किया, बट नॉन स्टॉप आठ से दस बार हमें पंपिंग करना है अच्छे से। तो ये पंपिंग करने के बाद ऑटोमेटिक दोस्तों जो है अंदर का ब्लॉक जो है सभी निकल के चला जाएगा। तो हमने देख लिया है अभी पंपिंग के थ्रू कैसे हमें blockage निकालते हैं और यूजिंग casting soda और beking soda जिसे हम कहते हैं उसका इस्तेमाल करके हम बड़े से बड़े लाइन भी हमें आसानी से क्लियर कर सकते हैं। देख सकते हैं अभी अब हम क्या करेंगे, वापस से पानी भर के चेक करेंगे कि ये प्रॉपरली ब्लॉकेज निकला है या नहीं। आप देख सकते हैं यहाँ पे हम अब हैंड शावर इस्तेमाल कर रहा हूँ, जिसे हेल्प फोसेट कहते हैं। तो दोनों तरफ से पानी अब मैं चालू कर रहा हूँ। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, टू वे कॉक को पूरी तरीके से ऑन करेंगे। देख सकते हैं आप, यहाँ पे भी टू वे कॉक चालू हो गया है। उसके बाद जो ऊपर बेसिन भी हम है इस्तेमाल कर रहे हैं, उसका भी नल हम चालू करके उसमें छोड़ देंगे, ताकि ये अभी जो है हम क्या देख रहे हैं कि कंटिन्यू पानी जाना चाहिए, रुक रुक के नहीं जाना चाहिए। तो अभी हम यहाँ पे रखेंगे थोड़ा सा जिसको इस्तेमाल किया है पंप को। अब यहाँ पे ऊपर से हम बेसिन का नल भी चालू करेंगे। अब देख सकते हैं अभी इतनी देर हो गया है, हमने टू वे कॉक को अभी फिर से चालू करके दिखाता हूँ मैं। देख सकते हैं तीनों प्रोडक्ट अब हमने तीनों नल जो है हमने चालू कर दिए, बट यहाँ पे दोस्तों पानी जो है वो रुक नहीं रहा है और नॉन स्टॉप जो है वो पास हो रहा है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए पर लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूले। बने रहे आपके अपने चैनल Super Plumbing के ऊपर। जय हिंद।